हर हर महादेव आप सभी को स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे एक नई वीडियो में पिछले वीडियो में हमने आपको दिखाया था कि इसकी जो मंदिर की चुटिया थी तो बन गई है और आपको आगे का जो कार है वो दिखाएंगे अब इस मंदिर में क्या-काम जो है रह गया है जो पिसम मंदिन की जो छुटिया थी अंदर तो उसमें जो अंदर मैं ने आपको दिखाया था उसमें नियुकर अंदर भरे गए ते आपने देग थे अन्नर Us बेटए बरकर कर् monstrin चुटिडियne बने अब उन कंडों का क्या हुआ है ए और क्या क्या हो रहा है कि मैं आज़ आपको दिखाऊं गाओ और इसमें और कारी जो रहे गए वह आप देख लें कि कालिगर है बीतर जए देखां चुटिया के अंदर जो पलस्टर वगयारा कर रहे हैं। यह पूरी मैं पूर को को करने मं पूरा को सुखक पता है। अंदर पलस्तर करने हैं और मैं आपको दिखा दूँ जो कंडे और जो मट्टी भरी गई थी तो उनका क्या हाल हो गया देख रहूंगा पूरे साज कंडे इसमें भरे थे और इनका जो निकले हैं जब यह तो इनका पूरा कंडों का चूरा बन गया आप देख रहूंगा यह क सारे कंडे अंदर चुटिया से निकाले गए हैं यह करके तो यह सारा कंडे टूटकर ही निकले हैं यह इतने छोटे-छोटे टुकडे इनकी हो गए हैं आपको अंदर दिखा दूँ चुटिया में वीतर देख रहूंगा यहां पूरे में सीमेंट ऊपर तक हो गया है चुटिया बनवा दोगे तो इसमें गंटे के वाद सही नहीं आती इसी रही है जो आज यह इसमें पूरा प्लश्टर बगेरा होगा और मंदिर के जो बहार के जो गेट है वह भी इसमें लगेंगे तो बने रहें दोस्तों वीडियो के साथ तो मैं आपको दिखा दूँ य यहां पर एक गेट जो है लगाया है पली शायड में दिखा दूँ में आपको और एक गेट यहां पर लगेगा तो अंदर मंदिर में जो पलाश्टर बगेरा था बहू चुका है मैं आपको दिखा देता हूं इसमें पास जाकर कि कि तो मैं देख रहे हूंगा आप यह चारों तरफ से जो पलस्टर है वह हो चुका है और इसमें क्या-क्या रह गया पलस्टर में आपको दिखा दो बीतर जागे देख रहे हूंगा ऊपर पूरा जो प्लस्टर है वो क्लियर हो चुका है तो आपने देखा हूँ अंदर जो पलस्टर का जो काम है वो हो चुका है केवल एक जो है एक वंडरी यह रह गई है थोड़ी सी और सारा काम इसमें हो गया है तो दोस्तो अंदर जो है पलस्टर हो गया है दोस्तो बाहर जो है बाहर की दीवाल रह गई है और दीवाल से पहले यहाँ पर दोस्तो जो गेट है वो लगा है क्योंकि बाहर भी पलस्टर होगा और पलस्टर के बाद गेट अगर लगेगा तो फिर पलस्टर को तोड़ना पड़ेगा इसलिए यह गेट जो है पहले लग गया है इसलिए पहले लगा है क्योंकि यह पलस्टर हो दुबारा तोटार ना करना पड़े इसलिए क्योंकि बाहर अंदर का कार रह तो पूरा हो गया पलस्टर का बाहर का जो रह गया है तो एक गेट तो दोस्तों यहाँ पर देख रहे हूंगे आप लगेगा और एक गेट बहार जो रोड की तरफ है वो लगे यह तो गली की तरफ हो गया और एक जो रोड है उधर भी एक गेट लगेगा कि यह दोस्तों जो गेट है यह तीनवाई तीन का गेट है अब यहां पर जो बॉंडरी आप देख रहे होंगे मंदिर के भीतर अब जो पलश्टर है वह उपर भी होगा और उपर जो है इसकी चुटिया थी उपर मैं आपको दिखाऊं पहले तो यहां पर लगेगा जो इट रखिये है और उपर जो है चुटिया के हार रेलिंग लगेगी रेलिंग पाइप जो होती है इसी वीडियो में आपको में दिखाऊंगा कि आज दुस्तों यह पूरा जो है मंदिर फलस्टर हो गया अब यह मंदिर जो हमने दिखाया था अब दूसरा दिन है यानि जो प्लस्टर हो रहा था उसके दूसरे दिन की वीडियो और उपर जो कारीगर है वो देख करें आप जो रेलिंग जो पा बास्तर हो गया है देख रहे होंगे आप अब जो है यहां पर जो रेलिंग पाइप लग रहे हैं देख रहे होंगे आप मिस्तकारी गर जो है काम कर रहे हैं कि अब जो रेलिंग पाइप ती वह तीनों लग चुकिया मिस्तरी गयों की चुटी हो गया क्योंकि साम हो गया तो वह चले गए हैं अपनी घर पर यानि अब दोस्तों अब यह देख रहे होंगे यह ती जो रेलिंग लगी थी कल और आज इसमें यह गेट जो है चड़ाया एक गेट तो मैंने आपको दिखाया था उधर चड़ा था और एक गेट यहां रूड की तरफ चड़ाया यह दोस्तों जो गेट है तीन वाई चार का है यह उससे पल्ल े गर चले गए है आस को कैबल गेट होँगा आप तो उन जो को कर दो को शॉस्टा कम रख एक और चैनल और कास्वीं किया है तो चैनल को सुस्क्राइब कर ले मंदिर में हम आपको दिखाएंगे इसमें क्या क्या काम है जो रूगा ँडिकर तो थीक है उयक्स वीलिब यह मlor झाल झाल